Hello friends, once again welcome back in my videos. मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं Unique Civil मेकर सेल्फ यूनिक। कैसे हो आप लोग? दोस्तों ये वीडियो उनके लिए यूजफुल है जो लोग अपनी फर्स्ट जॉब ले चुके हैं या फर्स्ट जॉब में हैं या फिर फर्स्ट जॉब उनकी लगने वाली है। बाकी लोगों के लिए ये वीडियो नहीं यूजफुल है। तो अब गाइस आप सबको पता है कि आपकी फर्स्ट जॉब जब स्टार्ट हो रही होगी या फिर हो गई होगी, आपकी सैलरी कितनी होगी? मेरी 12 थी, आपकी हो सकता है 15 होगी। नीचे लिखना आपकी फर्स्ट जॉब फर्स्ट सैलरी क्या थी क्या है। मेरी 12,000 थी। अब उसमें प्रॉब्लम क्या होता है गाइस कि आपको एक जो फेवरेट डोमेन होता है उस डोमेन में आप अपने करियर को नहीं बना पाते हो। कई लोगों को मिलता है वो करते नहीं है, उनको लगता है कि इस जॉब में या फिर इस सैलरी में होगा क्या, किसी को 8 मिल गया, किसी को 10 मिल गया। तो मैं आपको सजेशन दूंगा चाहे 10,000 मिले, चाहे 15,000 मिले, चाहे 12,000 मिले, फर्स्ट जॉब को मत ठुकराना, उसको कर लेना। आप लोग सर उसे बेनिफिट क्या होगा, उसमें तो हमारा कैरियर हमको बनाना ही नहीं है। करेक्ट। उसे बेनिफिट ये होगा कि आपको वहां पर बस ये ध्यान देना कि उसमें टाइम मिलना चाहिए। फर्स्ट जॉब में वो जो साइट का जो 18 घंटे वाला वो मैं प्रीफर नहीं करता हूँ, जो एक स्टैंडर्ड जॉब होती है ऑफिस के अंदर उसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो अब फर्स्ट जॉब आपको क्या देगा, आपको देगा कॉन्फिडेंस कि आप टेंशन मत लो, आपको 12,000 तो कहीं नहीं गया है। तो मतलब अब आपको 12,000 की लड़ाई नहीं लड़नी है, अब लड़ाई लड़नी है 24 की, 25 की, 55 की, 65 की, 95 की। तो अब आपको क्या करना है, ग्रो करना है। और ग्रो करने का सीधा सा फंडा है लर्निंग। इससे बड़ा कोई सोर्स नहीं है लर्निंग। अब आप आराम से अपना 1 घंटा 2 घंटा निकालिए। ये जो निकालने का 1-2 घंटा होता है, कहना तो बड़ा आसान है बट कर नहीं पाते लोग क्योंकि ऑफिस में बैठने के बाद हालत ख़राब हो जाती है। डेफिनेटली कोई पैसे देगा तो बैंड बजा देता है, लेकिन आपको करना पड़ेगा अगर आप ऊपर वाली सीढ़ी देख रहे हो तो। अब यहाँ पर आप उस चीज़ का स्टडी करिए गाइस जिसमें आपको कैरियर बनाना है। सपोज मुझे एज अ ड्राफ्टमैन जॉब मिल गई, ठीक है, जो कि जनरली सबको मिल जाती है। अब मुझे करियर बनाना है स्ट्रक्चर में। अब मैं फोकस हो जाऊं कि भाई स्ट्रक्चर के लिए क्या-क्या पढ़ना है, तो टेबल बना लिया। मेरे जैसे या कोई भी ऐसे लोग जिनको पता है करियर के बारे में, उनसे पता कर लिया कि क्या-क्या पढ़ना है। तो मैंने बता दिया अगर आपको स्ट्रक्चर में एंट्री करनी है, फर्स्ट जॉब करते रहो, साथ में स्टार्ट करो autocad, then staad.pro अच्छे से करो, then etabs अच्छे से करो, देन मैनुअल अच्छे से करो, देन एक्सेल अच्छे से करो। फिर कुछ मैंने बुक अगर रिफर करवाई कि आप आर डी शर्मा पढ़ो, या फिर मैंने बोला कि डॉक्टर वी एल साहब पढ़ो, या फिर डॉक्टर पी सी पूनमिया पढ़ो, दुग्गल सर को पढ़ो, कुछ भी बताया उनको लिख लो। अब एक एक करके उनको फिनिश करना स्टार्ट कर दो। सपोज पहले staad.pro को किया, फिर ईटैब को किया, फिर safe को किया, फिर मैनुअल को किया, फिर एक्सेल को किया, फिर बुक को किया, एक एक करके फिनिश करते रहो। अब क्या होगा, ये फिनिश करने में आप मान लो आपको 6 महीने लगते हैं। कितने महीने लगते हैं? 6 महीने। रेगुलर अगर करोगे 6 महीने से ज़्यादा लग ही नहीं सकता किसी भी डोमेन पे। अब आप 6 महीने बाद गाइस किसी भी उस कंपनी में जाओ जिस कंपनी में आपको अपना करियर फ्यूचर का बनाना है, मतलब स्ट्रक्चर में बनाना है तो स्ट्रक्चर, बीम में बनाना है तो बीम में, जो भी इंडस्ट्री आपको फेवरेट है उस इंडस्ट्री में आप जाओ। वहाँ पर ये बताओ कि आपका जो कंपनी का काम है, ऐसा काम मैं कर चुका हूँ। सपोज आप Unique Civil में आते हो, Unique Civil में कंस्ट्रक्शन का काम है, तो आप ये मत बोलो कि मैंने कंस्ट्रक्शन का काम कभी किया ही नहीं। आप बोलो कि जब मैं पिछली जॉब थी उसमें कुछ पार्ट मेरे इसके भी थे। मैं बहुत करूँगा, क्या करूँगा, मैं पूछ क्वेश्चन पूछूंगा स्ट्रक्चर के बारे में, आप तो बता ही लोगे क्योंकि आपने तो पढ़ रखा है। तो मुझे लगेगा अच्छा ये बंदा यूजफुल है मेरे लिए, और ये बंदे को ये नॉलेज तो आता ही है, साथ ही साथ उस कंपनी का भी काम आता है। वो बंदा फट से हायर कर लेगा आपको। अगर आप बारह हज़ार की जॉब पे है तो आपको बीस हज़ार कहीं नहीं गया है, आराम से आपको बीस हज़ार रुपये पे हायर कर लेगा गाइस। इस तरीके से जैसे आपको सेकेंड जॉब मिल गई, अब आप देखो कि इससे बेहतर इसी फील्ड में आपको क्या हो सकता है, उस पर स्टार्ट करो अपनी लर्निंग को, धीरे धीरे ऐड करो। एक साल वहाँ लगाओ, जो भी आपकी फेवरेट जॉब थी, डोमेन जो फेवरेट थी उसमें एक साल लगाओ, फिर आप अपने आप को उससे भी हाई लेवल पर इंक्रीज करो और फिर जंप मार दो, आपकी सैलरी थर्टी से फिफ्टी परसेंट तक की इंक्रीज हो जानी है। ये जो स्टार्टिंग की सैलरी, जैसे आप एक साल इधर हो गया और छः महीने सात महीने वहाँ पर हो गए, डेढ़ साल के बाद आप देखोगे खुद को तो आप आराम से पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये की सैलरी पर स्टैंड कर रहे हो, आपको अच्छी इनकम भी आ रही है। अब आप अपने हिसाब से स्टार्ट कर सकते हो पार्ट टाइम कुछ इनकम, या फिर आपको जो भी समझ में आता है, क्योंकि उसके बाद आप खुद समझदार हो जाते हो कि करना क्या है। तो गाइस इस तरीके से आप फर्स्ट जॉब के बाद ग्रो कर सकते हो। फर्स्ट जॉब के बाद हालत उनकी ख़राब होती है जो फर्स्ट जॉब ऐसी कर लेते हैं जिसमें बीस घंटा लगता है, ठीक है, क्योंकि जब जिसको नहाने को खाने को टाइम नहीं है वो ग्रो कहाँ से, ग्रो की बात ही नहीं पता उसको, उसको नहीं समझ आता है जो दिन भर बिजी रहता है, अब उसको सोचने को टाइम ही नहीं है कि आगे भी कुछ करना है, वो जिस सैलरी में उसी सैलरी में लगा हुआ है। उसको समझ में नहीं आता जो दूसरों को देखता है कि अरे ये भी तो आराम से आके सोता है, अच्छा कंपनी में इतनी पॉलिटिक्स होती है। तो <laughs> मेरे तो कंपनी में ऐसे लोग बोलते थे, पांडे जी जितना पैसा उतना काम, हम एक्स्ट्रा काम नहीं करेंगे। उनके वजह से मैंने भी एक दो महीने ऐसे किए, बट ये गलत था। फिर मैंने सीखा कि यार ये तो इनका ग्रो नहीं हो रहा है, ये आठ साल से यहीं बैठे हैं, इनकी सैलरी भी मेरे से कम है, ठीक है, इसका मतलब है कहीं ना कहीं मैं ज़्यादा काम करके अच्छा कर रहा हूँ। तो मैं अपने काम पे फोकस हुआ और मैंने धीरे धीरे लर्निंग स्टार्ट की। बट कंपनी में बहुत पॉलिटिक्स होती है, लोग आपकी टांग खींचेंगे, काम मत करो वगैरह वगैरह ऐसे करके। आपको डेडिकेशन के साथ काम करना है, सीखना है नई नई चीज़ों को, और आप इस तरीके से फर्स्ट जॉब के बाद एक बार निकल गए ना, सेकेंड जॉब थर्ड जॉब, फिर तो आप बल्ले बल्ले में पहुंच जाओगे। ये मेरा एक्सपीरियंस था। एक बच्चे ने क्वेश्चन डाला था, मैंने पूछा था ना पीछे कि कौन सा आपको क्वेश्चन चाहिए आपको, तो ये क्वेश्चन आया था तो मैंने उसका आंसर किया। मैं चाहता हूँ और भी क्वेश्चन आप पूछिए, जो भी आपके पास क्वेश्चन हो, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस आपके टॉपिक पर हो। Thank you so much for watching this video, hope you like this and thank you so much for this lovely support. अगर आप लोगों ने Unique Civil ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से डाउनलोड कर लो, क्योंकि ऐप के अंदर अभी रेगुलर टेस्ट सीरीज हो रहे हैं तो आपका ही बेनिफिट है, फ्री डाउट लेक्चर हो रहा है, आपका बेनिफिट है। बट अपने कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन जरूर पूछिए। चलिए, थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत।